ये ट्रिमर आपकी बॉडी ग्रूमिंग करने के लिए है और ये काफी यूजफुल है। ये है द Bombay Shaving Company का Landscaper 2.0। तो इसको आप यूज कर सकते हैं अपनी बॉडी पे, अंडर आर्म्स पे और ग्रोइन पार्ट पे। और बॉक्स के ऊपर लिखा हुआ है the landscaper for your hair down there. स्वागत है BR Tech Films में। हर दिन नए gadgets देखने के लिए कीजिए सब्सक्राइब। तो ये है Landscaper 2.0 Trimmer का बॉक्स। स्किन प्रोटेक्ट टेक्नोलॉजी के साथ में आता है। इसमें सिरेमिक ब्लेड्स का यूज कर रखा है। नीचे की तरफ में लिखा हुआ IPX7 waterproof, LED torch है इसमें और बैटरी इंडिकेटर। तो बॉक्स के साइड में यहाँ पे कुछ और जानकारी दे रखी है। खैर इसकी बात मैं वीडियो में ही करने वाला हूँ। सबसे पहले बॉक्स को ओपन करके बॉक्स कंटेंट के ऊपर पे नजर डालते हैं। तो बॉक्स यहाँ पे ऊपर प्लास्टिक का रैप देखने को मिलता है, इसे हटा देते हैं। और यहाँ पे ये दो साल की वारंटी के साथ में आता है। और यहाँ पे लिखा हुआ है go gentle, play safe, get the perfect landscape. तो चीज़ें काफ़ी बढ़िया बढ़िया यहाँ पे मेंशन कर रखी है। ओपन करते हैं बॉक्स को। सबसे पहले यहाँ पे देखने को मिलता है एक प्लास्टिक का कवर। इसको हटाते ही उसके नीचे मिलेगा आपको यहाँ पे ट्रिमर। तो अभी ट्रिमर को फिलहाल में साइड में रखते हैं। बॉक्स के अंदर और क्या कंटेंट है उसके ऊपर पहले नजर डाल लेते हैं। तो यहाँ कुछ एक्सेसरीज मुझे दिख रही है। तो यहाँ पे मिलता है हमको एक वायरलेस चार्जिंग डॉक और बैक साइड में इस पे पावर आप जो है दे सकते हैं। साथ में पावर केबल मिलती है और ये यूएसबी वाली पावर केबल है, पर बॉक्स के अंदर में आपको कोई भी यूएसबी अडेप्टर नहीं मिलता, तो आपको अपना अडेप्टर यूज करना पड़ेगा। एक ऑयल की बॉटल मिलती है, ब्लेड्स को लुब्रिकेट करने के काम आएगी लॉन्ग टर्म में। साथ ही में एक क्लीनिंग ब्रश मिलता है, डबल साइडेड ब्रश है ब्लेड्स को क्लीन करने के लिए। और मिलती है एक यूजर मैनुअल। और यहाँ पे इसको मैंने पावर बैंक से कनेक्ट कर दिया और जैसे ही मैंने यहाँ पे इसको प्लेस किया है ट्रिमर को इस डॉक के अंदर में, तो यहाँ पे देखिए पावर शो कर रहा है। तो यहाँ पे आपको डिजिटली नंबर्स शो हो जाते हैं कि कितनी पावर लेफ्ट है आपके ट्रिमर में। इसको चार्ज होने में तकरीबन डेढ़ घंटा लगता है, नब्बे मिनट्स का रन टाइम आपको ये दे देता है। ट्रिमर की बात करते हैं। ट्रिमर के बैक साइड में आपको बैटरी की स्पेक्स यहाँ पे मेंशन मिल जाएगी। Bombay Shaving Company का लोगो भी है। और ट्रिमर की अगर मैं बात करूँ तो ट्रिमर की बिल्ड मुझे पर्सनली काफी अच्छी लगी। एंटी स्किड डिजाइन है तो हाथों से आपके फिसलने नहीं वाला। नीचे में आपको चार्जिंग के पॉइंट्स मिल जाएंगे और आपको एक सिंगल बटन ऑपरेशन के साथ में ये ट्रिमर मिलता है। तो जैसे ही आप इस बटन को प्रेस करेंगे ट्रिमर आपका चालू हो जाएगा और नीचे आपको एक डिस्प्ले मिलता है जिसमें इसकी बैटरी की परसेंटेज आपको शो करेगा। और जैसे मैंने बताया अप टू नाइंटी मिनट्स का रन टाइम आपको मिल जाता है। आगे कंक्लूजन में उसके बारे में भी बात करूंगा। ट्रिमर के ऊपर में आपको एडजस्टेबल कोम मिलती है, तो यहां से आप एडजस्ट कर सकते हैं कि कितनी लेंथ तक आपको जो है हेयर की ग्रूमिंग करनी है अपने हिसाब से, या फिर इसको हटा भी सकते हैं। और इसको हटाना हो तो सिर्फ स्लाइड करना है आपको, इस तरीके से कोम यहां से जो है निकल जाती है। तो कोम को भी फिलहाल में साइड में रखते हैं। ब्लेड्स की बात करूं तो यहाँ पे सिरेमिक ब्लेड्स दे रखे हैं। बेसिकली ये जो ब्लेड्स है ना आपकी स्किन पे जल्दी से कोई भी कट्स नहीं लगाते, तो सेंसिटिव स्किन के लिए ये ब्लेड जो हैं काफ़ी ज़्यादा सेफ माने जाते हैं। सेंसिटिव स्किन की बात हो रही है तो मैं इसको फिंगर पे आपको यूज़ करके दिखाता हूँ। अब यहाँ पे देखिए मैं थोड़ा से जो फिंगर हेयर है इनको रिमूव कर रहा हूँ, काफ़ी इजीली जो है ये बाल यहाँ से हट गए। और यहाँ पे देखिए मैं इस एरिया पे जहाँ पे जॉइंट है ये कितनी सेंसिटिव स्किन है और यहाँ पे किसी भी तरह का कट नहीं लग रहा है। तो इसको पर्सनली मैंने टेस्ट कर लिया है, काफ़ी ईजिली जो है ये हेयर इसको रिमूव कर देता है। इवन मैंने हैंड पे भी जो है इसको थोड़ी देर यूज़ किया और उसमें टॉर्च लाइट भी है जिसकी मदद से ये फ़ायदा है ना कि थोड़ी सी रोशनी आपको देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितना ईजिली जो है ये हेयर्स को ट्रिम कर देता है और ट्रिमर की आवाज़ भी ज़्यादा नहीं है।
Trimmer को ऑफ करने के बाद में आप ब्रश से जो है यहाँ पे रिमेनिंग जो आपके बाल रह जाते हैं उनको साफ कर सकते हैं और ब्लेड को भी आप इजीली यहाँ से जो है रिमूव कर सकते हैं और यहाँ से भी अंदर वाले एरिया में अगर कोई बाल है तो उसको भी यहाँ पे आप क्लीन कर सकते हैं। और ये trimmer I P X seven waterproof भी है। फिलहाल में ब्लेड को निकालना काफ़ी आसान है, इसको बस आपको पीछे की तरफ में पुश करना है, ब्लेड निकल जाता है। और यहाँ पे मोटर आप देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा हैवी वाइब्रेशन नहीं है मोटर की, तो मतलब ऐसा नहीं लगता जैसे एक बेयर ट्रिमर से इसे कंपेयर नहीं कर सकते। और ईजिली आप इसकी कोम को निकाल के या फिर ब्लेड्स को निकाल के रनिंग वाटर के अंदर जो है आप इसको वॉश कर सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं होना चाहिए पानी का, ईजिली आप इसको रनिंग वाटर के नीचे जो है साफ कर सकते हैं। अब बाद में ब्लेड्स को ड्राई करके ब्लेड को लगाना भी काफ़ी आसान है, बस इस तरीके से आपको स्लाइड करना है और ब्लेड आपका जो है वापस अपनी जगह लग जाता है। तो ट्रिमर को तकरीबन मैंने आधा घंटा यूज़ किया और बैटरी लेवल अभी 56% है। तो इस ट्रिमर का रन टाइम आपको ऑलमोस्ट 90 मिनट्स का मिल जाएगा फुल चार्ज पे। अब मैं अगर इसे बेयर ट्रिमर से कंपेयर करूं तो बेयर ट्रिमर क्या है ना कि आपके सेंसिटिव स्किन पे काफ़ी ज़्यादा हार्श सा फील होता है और उससे कट लगने का डर रहता है, लेकिन इसके साथ में ऐसा नहीं है। इसमें सेरामिक ब्लेड्स दे रखे हैं जो कि आपकी स्किन पे काफ़ी जो है ईजिली काम करते हैं, तो सेंसिटिव स्किन पे ईजिली आप जो है हेयर को कट कर सकते हैं। बट हाँ, कुछ प्रिकॉशंस, कुछ सेफ्टी आपको ज़रूर लेनी चाहिए इस तरह के ट्रिमर्स यूज़ करते हुए। ये मेरा एक पर्सनल ओपिनियन है। बाकी इसका अगर मैं प्राइस की बात करूँ तो इसका प्राइस है टू ट्रिपल नाइन। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने इसका ऑफिशियल लिंक दे रखा है। और अगर आपको पसंद है कोई gadgets तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मैं अलग-अलग तरह के gadgets दिखाता हूँ। इससे रिलेटेड कोई सवाल है तो भी कमेंट कीजिएगा, उसका जवाब देने की कोशिश करूंगा जल्द से जल्द। मिलता हूँ अगले वीडियो में।